Hello everyone, welcome to my channel. You are watching English Study. यह एक पक्की सड़क है। This is a metalled road. ठीक है, मेटल्ड यानी पक्की और रोड यानी सड़क। This is a metalled road. अगर हमें कहना हो ये एक कच्ची सड़क है तो हम कहेंगे this is an unmetalled road. ठीक है, अनमेटल्ड, मेटल्ड यानी पक्की और अनमेटल्ड यानी कच्ची सड़क। ठीक है, this is an unmetalled road. Next we have, आप मेरे कौन हो? Who are you to me. Who are you, तुम कौन हो, टू मी मेरे। ठीक है, आप मेरे कौन हो, who are you to me. काश मैं वहाँ जा सकता। जब भी हम कहते हैं काश या फिर मैं विश करता हूँ तो उसके लिए हम कहेंगे I wish. I wish I could go there. ठीक है, मैं वहाँ नहीं जा रहा हूँ लेकिन काश मैं वहाँ जा सकता। I wish I could go there. काश मेरे पास पैसे होते। I wish I had money. ठीक है, पैसे नहीं है लेकिन मैं इच्छा व्यक्त कर रहा हूँ। काश मेरे पास पैसे होते। I wish I had money. काश मैं एक गिटारिस्ट होता। I wish I were a guitarist. ठीक है, जब भी हमें बोलना हो आई को लगाकर, जैसे काश मैं एक गिटारिस्ट होता, इसमें आई आ रहा है। जब भी हम तुलना करते हैं किसी चीज़ की तरह बनने की तो हम आई के साथ वर लगाएंगे। I wish I वर। काश मैं एक लड़की होता। I wish I were a girl. ठीक है, आई के साथ हम यहाँ पर वर लगाते हैं, लेकिन सिंपल प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस Tense जो होते हैं उनमें हम आई के साथ वॉज लगाते हैं। जब भी I wish हो तो आई के साथ हमें वर लगाना है। ऐसा सोचना भी मत। Don't even think so. ठीक है, don't even think so, ऐसा सोचना भी मत या ऐसा अपने मन में ख्याल भी मत लाना। Don't even think so. मैं लैपटॉप बहुत चलाता हूँ, मतलब मैं लैपटॉप पर अपना काम जो भी है वो बहुत करता हूँ। I work on a laptop a lot. ये एक सिंपल Present tense है। I work on a laptop a lot.
ये करना गलत है। इसको हम इंग्लिश में कहेंगे this is wrong to do it. This is wrong, ये गलत है, टू do it ऐसा करना, ये करना गलत है, this is wrong to do it. Next, मैं मोबाइल बहुत चलाता हूँ। आप इसे कह सकते हैं I use mobile a lot, या फिर वो लैपटॉप वाले Sentence की तरह भी बना सकते हैं I work on a mobile a lot. जब भी आप इस सेंस में कहना चाहें कि मुझे मोबाइल से बहुत काम रहता है, ठीक है। नेक्स्ट, तुम्हें डांट पड़ेगी। You will be scolded. Scold यानी डांट। You will be scolded, तुम्हें डांट पड़ेगी। इस तरह हम इस Sentence को बनाएंगे और ये फ्यूचर से है। You will be scolded. Next sentence we have, कुर्सी अंदर रखो। ये हम किसी को ऑर्डर दे रहे हैं जैसे नॉर्मल लाइफ में, तो इसे कहेंगे keep the chair inside. Keep यानी रखना, चेयर यानी कुर्सी, इनसाइड यानी अंदर। Keep the chair inside. अगर हमें बोलना हो अंदर से कुर्सी लेके आओ, ठीक है, तो हम कहेंगे bring the chair from inside. Bring यानी लेकर आना या लाना, चेयर यानी कुर्सी, इनसाइड अगेन अंदर से। Bring the chair from inside. मेरे पैर में दर्द है। ये आमतौर पर हम कहते ही रहते हैं कभी भी, मेरे पैर में दर्द है। इसको हम कहेंगे there is a pain in my leg, या फिर कह सकते हैं my leg is paining. Pain का अर्थ होता है दर्द, पीड़ा, ठीक है। There is a pain in my leg. Next, मेरी उंगली में दर्द है। There is a pain in my finger, या फिर my finger is paining. मैं बाइक बहुत चलाता हूँ। I ride the bike a lot. ठीक है, ये सिंपल Present tense है। राइड द बाइक यानी बाइक को चलाना, अ लॉट यानी बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट, सुमित यहाँ है। सुमित की जगह आप किसी भी नाम का यूज़ कर सकते हैं, तो इसकी इंग्लिश होगी Sumit is here. Sumit is here. Here यानी यहाँ, सुमित यहाँ है, Sumit is here. Next we have, वो बहुत गहरी नींद में है। He is having a sound sleep. जब भी हमें कहना हो कि वो तो, अ, घोड़े बेच के सो रहा है या बहुत ही ज़्यादा गहरी नींद में है, तो आप बोल सकते हैं he is having a sound sleep. ठीक है, मैं कठपुतली नहीं हूँ, इसकी इंग्लिश होगी I am not a puppet. ठीक है, कठपुतली को इंग्लिश में बोलते हैं puppet. I am not a puppet, मैं कठपुतली नहीं हूँ।
नेक्स्ट, दरवाजे को खुला छोड़ दो। लीव द डोर ओपन, ठीक है, लीव द डोर, दरवाज़ा छोड़ दो, ओपन यानी खुला। लीव द डोर ओपन, दरवाजे को खुला छोड़ दो। नेक्स्ट, पूरे दिन मैं व्यस्त था। Through out the day, through out यानी पूरे दिन। Throughout the day I was busy. Busy को कहते हैं व्यस्त, ठीक है, या फिर आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं I was busy throughout the day, ठीक है। उन्होंने वहाँ तबाही मचा दी। ये Tense है हमारा पास्ट इंडेफिनिट से। इसको हम बनाएंगे दे क्रिएटेड हैवक देयर। हैवक का अर्थ होता है डिस्ट्रक्शन यानी नाश, नष्ट, तबाही। दे क्रिएटेड हैवक देयर। या फिर बाढ़ ने तबाही मचा दी। द फ्लड, फ्लड यानी बाढ़, ठीक है। The flood created havoc, okay, the flood created havoc, बाढ़ ने तबाही मचा दी। नेक्स्ट, मैंने जूते उतारे। I took off the shoes, ठीक है, took off, I took off the shoes, मैंने जूते उतारे। कहीं नज़र ना लगे, ठीक है, नज़र ना लगे, कहीं नज़र ना लगे, ऐसे Sentences के लिए हम प्रयोग करते हैं टच वुड का, ठीक है, टच वुड, कहीं नज़र ना लगे। नेक्स्ट, मेरी बात सुनो। इसको सिंपल कहेंगे हम इंग्लिश में लिसन टू मी। लिसन यानी सुनो, टू मी यानी मुझे। लिसन टू मी, मेरी बात सुनो या फिर मुझे सुनो, ठीक है। Next English sentence we have, वो मेरा बहुत करीबी है। He is very close to me. जब भी हमें बोलना हो कि वो मेरा बहुत करीब रिश्तेदार है, करीब दोस्त है, तो हम यूज़ करेंगे क्लोज वर्ड का। He is very close to me. क्या दूल्हा डॉक्टर है? Is the groom a doctor? Groom का अर्थ है दूल्हा, ठीक है। Is the groom a doctor? आप दूल्हे की जगह कोई और भी वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। Is the groom a doctor? Is that boy a engineer? कुत्ते ने उसे फिर काट लिया है। Dog has bitten him again. Dog has bitten him again. Bite यानी काटना, और यहाँ पर बाइट की हमने थर्ड फॉर्म लगाई है क्योंकि ये है प्रेजेंट परफेक्ट। मैंने तुम्हारी सिफारिश कर दी है।
I have recommended you. Recommend यानी सिफारिश और सुझाव। I have recommended you. ठीक है, ये Sentence भी प्रेजेंट परफेक्ट से है। नेक्स्ट, बच्चों को तंग मत करो। Don't tease the children. Tease का अर्थ होता है तंग करना, चिढ़ाना। ठीक है, don't tease the children, बच्चों को तंग मत करो। ठीक है, नेक्स्ट, अपनी कमीज़ पहन लो। पुट ऑन योर शर्ट, या फिर ये कपड़े पहन लो, उसके लिए हम जिस Verb का यूज़ करेंगे वह है पुट ऑन। ठीक है, पुट ऑन योर शर्ट, अपनी कमीज़ पहन लो। स्कूल का प्रोग्राम ख़त्म हो चुका है। स्कूल फंक्शन, फंक्शन यानी प्रोग्राम, जो भी कार्य था। School function is over, over यानी समाप्त, खत्म। School function is over, school programme खत्म हो चुका है। अपनी कमीज़ उतार दो। जैसे हम कोई भी कपड़ा पहनना हो उसके लिए पुट ऑन का इस्तेमाल करते हैं, कपड़े उतारने के लिए हम करेंगे यूज़ टेक ऑफ का। टेक ऑफ योर शर्ट, ठीक है, टेक ऑफ योर क्लोथ्स या फिर नेक्स्ट, फर्श साफ करो। साफ करना को इंग्लिश में कहते हैं clean. Clean the floor, floor यानी फर्श, फर्श साफ करो, clean the floor. Okay, next, ध्यान से सुनो। सुनना यानी लिसन, ध्यान से यानी केयरफुली, अटेंटिवली। लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनो। पागल हो गया है क्या तू? इसको हम इंग्लिश में कहेंगे आर यू मैड और व्हाट। ध्यान रखें इसको यूज़ आप इनफॉर्मली ही करें। Are you mad और व्हाट, ठीक है, पागल हो गया है क्या तू। नेक्स्ट, बारात अभी नहीं आई है। बारात हैज़ not come yet. Yet यानी अभी तक, ठीक है, बारात हैज़न्ट कम येट। तुरंत तैयार हो जाओ। तुरंत तैयार हो जाओ को इंग्लिश में हम दो तरीके से कह सकते हैं, बी रेडी एट वंस या फिर गेट रेडी एट वंस। ठीक है, तुरंत तैयार हो जाओ, बी रेडी या फिर गेट रेडी। आगे से ध्यान रखना, keep in mind from now. ठीक है, कीप इन माइंड मतलब अपने दिमाग में रखना, ध्यान रखना, फ्रॉम नाउ अब से या आगे से। Keep in mind from now, आगे से ध्यान रखना। नेक्स्ट, बहुत देर हो गई। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे इट्स वेरी लेट। लेट यानी देर। अपने दांत साफ करो, ठीक है, इसे इंग्लिश में कहेंगे क्लीन योर टीथ। ठीक है, साफ करना को इंग्लिश में कहते हैं क्लीन, लेकिन ज़्यादातर जब भी हम दांत साफ करने का कहें तो आप ज़्यादातर यूज़ कर सकते हैं ब्रश योर टीथ। ठीक है, brush your teeth, clean your teeth.
क्या आपके होश ठिकाने हैं? Are you in your senses? ठीक है, क्या तुम होश में हो, या फिर आप इस तरह भी कह सकते हैं are you in your senses. ठीक है, नेक्स्ट, यह एक ज़रूरत बन गई है। It has become a necessity. आप किसी के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे पढ़ाई आज की ज़रूरत बन चुकी है, मोबाइल ज़रूरत बन चुका है। ठीक है, it has become a necessity. Okay, वो अजीब था। He was awkward. Awkward यानी बहुत अजीब, स्ट्रेंज। He was awkward, वो बहुत अजीब था। उसे पहले बोलने दो। Let him speak first. Speak यानी बोलना, लेट यानी जब भी हमें Sentence के लास्ट में हो दो तो हम लेट का यूज़ करते हैं। Let him speak first, उसे बोलने दो पहले। नेक्स्ट, कितना बदल गया तू। How changed you are. Change यानी बदलना। जब भी आप किसी को काफ़ी टाइम बाद देखते हो और चेंजेस देखते हो उनमें, तो आप कह सकते हैं how changed you are, कितना बदल गए हो तुम। ठीक है, मुझे त्यौहार पसंद हैं। I love festivals. Festival यानी त्यौहार, पर्व। ठीक है, जैसे आप बोलना चाहें मुझे होली पसंद है, दिवाली पसंद है। I love festivals, मुझे त्यौहार पसंद हैं। वह आदमी अपने भाषण में क्या कह रहा था? What was that man saying in his speech? Saying यानी कहना, स्पीच यानी भाषण। What was that man saying in his speech?
Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.